तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं लेक्चर नंबर फाइव की। हमें आज पढ़ना है sign convention for reflection by spherical mirrors. Spherical mirror से जो रिफ्लेक्शन होता है उसका साइन Convention पढ़ना है। साइन Convention में हम ऐसी चीज़ें पढ़ेंगे कि जैसे मिरर के सामने ऑब्जेक्ट को अगर रखा जाएगा तो उसकी जो डिस्टेंस होगी उसको नेगेटिव लेंगे या पॉजिटिव लेंगे। इमेज की जो मिरर से डिस्टेंस है उसको नेगेटिव कब लेंगे, कब पॉजिटिव लेंगे, फोकल लेंथ कब नेगेटिव और कब पॉजिटिव होगी, ये सारी चीज़ें हमें इसके अंदर पढ़नी है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि जो हमारे स्फेरिकल मिरर हैं कॉनकेव और कॉन्वेक्स, उनको हमें एक्सिस के ऊपर ड्रॉ करना पड़ेगा, एक्सिस के ऊपर लिखना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम ये समझेंगे कि ऑब्जेक्ट की जो डिस्टेंस होती है मिरर से वो हमें नेगेटिव लेनी होगी या पॉजिटिव लेनी होगी। तो इसके लिए हमने यहाँ पर कार्टेशियन प्लेन बना दिया है। कार्टेशियन प्लेन के बारे में आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा। इस तरह से एक्सिस होते हैं, एक्स और वाई एक्सिस। एक्स एक्सिस में इधर की साइड पॉजिटिव, उधर नेगेटिव होता है। वाई में वर्टिकल साइड जो ऊपर की होती है यहाँ पे पॉजिटिव और इधर क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो हम यहाँ पर कॉनकेव मिरर को प्लेस करने वाले हैं। तो ये हमने कॉनकेव मिरर को यहाँ पे प्लेस कर दिया है। कॉनकेव मिरर का जो पोल होता है वो एक्सिस का जो ओरिजिन होता है वहाँ पर होना चाहिए। इसके अलावा इसका यहाँ पर फोकस हो जाएगा और इधर हो जाएगा सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो ऑब्जेक्ट जब भी रखना होता है वो हमेशा मिरर के सामने रखना पड़ता है। तो इसका मतलब ऑब्जेक्ट हम इधर की साइड कहीं भी रखेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पीछे रखेंगे तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि ऑब्जेक्ट को पीछे रखने से उसकी इमेज नहीं बन सकती है। मिरर के सामने ही ऑब्जेक्ट को रखना पड़ेगा। तो ऑब्जेक्ट आप जब भी मिरर के सामने रखेंगे तो हमेशा आप लेफ्ट साइड में रखेंगे। ये राइट है, ये लेफ्ट है, तो ऑब्जेक्ट हमेशा किधर रखा जाएगा, लेफ्ट साइड में। तो लेफ्ट साइड में यहाँ पे कहीं भी ऑब्जेक्ट रखा जा सकता है। मान लो हमने बी ऑन सी रख दिया। तो ऑब्जेक्ट की जो मिरर से डिस्टेंस होगी वो आप देखिए ज़रा क्या होगी। इधर की साइड एक्स एक्सिस क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो ऑब्जेक्ट की मिरर से डिस्टेंस हमेशा कैसी रहेगी, नेगेटिव रहेगी। कॉन्वेक्स का भी देख लेते हैं। तो ये हमने उधर की साइड कॉन्वेक्स मिरर बना दिया है। कॉन्वेक्स मिरर के सामने भी ऑब्जेक्ट को हमेशा लेफ्ट साइड में ही रखना पड़ेगा। और ये जो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस होगी मिरर से, इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे स्मॉल you से। ऑब्जेक्ट की जो मिरर से डिस्टेंस होती है इसको स्मॉल you से रिप्रेजेंट किया जाता है। और डिस्टेंस मेजर करने के लिए पोल से लेकर ऑब्जेक्ट तक की डिस्टेंस को लेना पड़ता है। तो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस को हम यू से रिप्रेजेंट करेंगे और you always क्या रहेगा, नेगेटिव, क्योंकि हमेशा ऑब्जेक्ट को मिरर के सामने लेफ्ट साइड में ही रखा जाएगा। और लेफ्ट साइड में एक्स एक्सिस क्या होता है, नेगेटिव होता है। एक्स एक्सिस इधर की साइड पॉजिटिव होगा, यहाँ पे नेगेटिव, मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे पॉजिटिव होता है, इधर नेगेटिव होता है, इधर पॉजिटिव, इधर नेगेटिव। तो यू जो है ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस हमेशा क्या रहेगी, नेगेटिव रहेगी। नीचे लिख देते हैं। तो हमने यहाँ पे लिख दिया कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यानी कि you always कैसा रहेगा, नेगेटिव रहेगा। तो कभी भी आपको ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस लेनी होगी तो बेझिझक उसको क्या लेंगे आप, नेगेटिव लेंगे। उसमें आपको कुछ भी सोचने समझने की ज़रूरत नहीं है। ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस के बाद आती है इमेज की डिस्टेंस।
तो अब हम समझने जा रहे हैं इमेज के डिस्टेंस के बारे में। सबसे पहली बात तो इमेज की जो डिस्टेंस होती है मिरर से, उसे रिप्रेजेंट किया जाता है स्मॉल we से। और इमेज के बारे में देखिए क्या होता है कि ये जो कॉन्वेक्स मिरर होता है ये तो हमेशा राइट साइड में इमेज बनाता है, या तो अपने फोकस पर बनाता है या फिर पोल और फोकस के बीच में कहीं बनाता है। कॉन्वेक्स मिरर के बारे में आप अच्छी तरह जानते होंगे, इसमें जो इमेज बनती है वो हमेशा राइट साइड में बनती है। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये दो केस हैं कॉन्वेक्स मिरर के। इसमें भी इमेज जो है फोकस पर बन रही है और इसमें भी इमेज कहाँ पर बन रही है, यहाँ पर। तो कॉन्वेक्स में हमेशा इमेज कहाँ बनेगी, राइट साइड में बनेगी। तो इतना तो तय है कि कॉन्वेक्स जो मिरर होगा उसमें इमेज राइट साइड में बनेगी और इमेज की डिस्टेंस होती है वी। तो कॉन्वेक्स के केस में हम ये कह सकते हैं कि इमेज की जो डिस्टेंस होगी मिरर से, जिसे हम वी कहते हैं, वो हमेशा क्या रहेगी, पॉजिटिव रहेगी। यहाँ पे नीचे लिख देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया कि image distance always positive in case of convex mirror. Image distance जिसको हम वी से रिप्रेजेंट करते हैं, कॉन्वेक्स मिरर के केस में हमेशा पॉजिटिव रहेगी क्योंकि इमेज हमेशा राइट साइड में बनाता है कॉन्वेक्स मिरर। लेकिन अगर कॉन्केव की बात करें तो कॉन्केव में क्या होता है कि कभी इमेज जो है, इमेज के कुछ केसेस ऐसे थे, करीब पाँच केस, जब इमेज लेफ्ट साइड में बनाता था, रियल और इन्वर्टेड बनाता था। और एक केस ऐसा भी था जब कॉन्केव मिरर जो है वो वर्चुअल इमेज बनाता था जो कि राइट साइड में बनती थी। तो कॉन्केव के केस में क्या होगा कि कभी तो इमेज की डिस्टेंस नेगेटिव होगी अगर वो इधर बनती है तो, और कभी इमेज की डिस्टेंस क्या होगी, पॉजिटिव बनती है अगर वो राइट साइड में होगी तो। तो कॉन्केव में पक्का नहीं कह सकते, डिपेंड करेगा ऑब्जेक्ट पे कि ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है। अगर ऑब्जेक्ट बहुत ही पास है मिरर के तो इमेज बनेगी बैक साइड में, यानी कि पॉजिटिव होगी। और अगर कहीं पीछे है ऑब्जेक्ट तो इमेज इधर की साइड ही बनेगी। कॉन्केव के वो केसेस एक बार फिर से देखिए। तो कॉन्केव मिरर के ये सारे केसेस हैं, यहाँ पे इमेज लेफ्ट में बन रही है, इधर भी लेफ्ट में बन रही है, यहाँ भी लेफ्ट है, यहाँ भी लेफ्ट है, और यहाँ पे जब इन्फिनिटी पे जाके बनेगी वो भी लेफ्ट होगा। केवल यही एक ऐसा केस है जब इमेज राइट में बने। तो जितनी बार भी इमेज लेफ्ट में बनेगी तो इमेज डिस्टेंस नेगेटिव होगी, और जितनी बार वो राइट में बनेगी उतनी बार इमेज डिस्टेंस क्या होगी, पॉजिटिव होगी। तो कॉन्केव के केस में मैंने लिख दिया है इमेज डिस्टेंस जो है वो सम टाइम नेगेटिव होगी और सम टाइम क्या होगी, पॉजिटिव। कभी नेगेटिव और कभी पॉजिटिव होगी, डिपेंड करेगा कि ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है इस पर। ऑब्जेक्ट अगर पीछे कहीं रखा है तो इमेज नेगेटिव साइड ही बनेगी, लेकिन ऑब्जेक्ट अगर मिरर के बहुत पास रखा है फोकस और पोल के बीच में तो इमेज बनेगी पॉजिटिव डायरेक्शन में। तो जो इमेज डिस्टेंस होगी we concave के केस में, और आप पक्के तौर पे नहीं कह सकते, कभी कभी तो वो नेगेटिव साइड बनेगी और कभी कभी वो पॉजिटिव साइड बनेगी, यानी कि इमेज डिस्टेंस कभी नेगेटिव होगी कभी पॉजिटिव होगी in case of concave mirror. लेकिन कॉन्वेक्स के केस में हंड्रेड परसेंट वो राइट साइड में बनेगी, हंड्रेड परसेंट क्या होगी, पॉजिटिव होगी। तो ये था इमेज डिस्टेंस के बारे में। अब तीसरी चीज़ जो हमें समझनी है, तीसरा जो साइन हमें समझना है वो है फोकल लेंथ का।
तो हमने फिर से इन मिरर्स को एक्सिस के ऊपर रख दिया है। तो यहाँ पर फोकस होता है कॉनकेव मिरर का और कॉन्वेक्स का फोकस होता है उसके बिहाइंड में, बैक साइड में। और फोकस की जो पोल से डिस्टेंस होती है, ये पोल होता है, फोकस की पोल से जो डिस्टेंस होती है उसी को फोकल लेंथ कहा जाता है और स्मॉल एफ से उसको रिप्रेजेंट किया जाता है। ये आप अच्छी तरह से जानते होंगे। तो हमें इस फोकल लेंथ के बारे में बताना है। तो इसको देखकर साफ पता चलता है कि कॉनकेव जो होगा, कॉनकेव मिरर, उसकी जो फोकल लेंथ होगी वो नेगेटिव होगी, क्योंकि देखिए लेफ्ट साइड में इसका फोकस आ रहा है और, अ, जो कॉन्वेक्स है उसमें एक्स एक्सिस पर राइट साइड में फोकस पड़ रहा है, तो इसकी जो फोकल लेंथ होगी वो क्या होगी, पॉजिटिव होगी। तो कॉनकेव मिरर की फोकल लेंथ नेगेटिव होगी, कॉन्वेक्स मिरर की फोकल लेंथ पॉजिटिव होगी। ये काफ़ी आसान था समझना। तो अब हमने तीनों के साइन समझ लिए हैं। यू जो है वो हमेशा नेगेटिव होगा, वी कॉन्वेक्स में पॉजिटिव रहेगा हमेशा, लेकिन कॉनकेव में डिपेंड करेगा कंडीशन पर। लेकिन एफ कॉनकेव का हमेशा नेगेटिव रहेगा और कॉन्वेक्स का हमेशा पॉजिटिव रहेगा। तो उम्मीद है कि sign convention को आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे।